Good morning student, कैसे हैं? आप लोग आसा करते हैं, आप लोग सब अच्छे होंगे, अपने गरों में पढ़ाई कर रहे होंगे आज मैं क्लास KG1 सब्जेक्ट मैथ में पढ़ाने जा रही हूँ What comes between? मतलब कोई भी डिजिट के बीच वाले डिजिट जैसे 1, 1 के बाद क्या होता हमारा? 2, 2 के बाद 3, तो 1 और 3 के बीच में क्या है हमारा? 2, तो जो बीच में रहता है उसे between कहते हैं तो देखें, यहाँ पे जैसे हमने किया है 1, 2, 3, यह 2 हमारा हो गया क्या? between, ठीक है? जैसे यहाँ पे देखें, यहाँ पे 3 है यहाँ डिजिट है, यहाँ 5 है तो बताएं यह बीच में क्या होगा हमारा? बीच में 4 होगा देखें, 3, 4, 5 तो यहाँ पे हम लोग 4 लिखेंगे ठीक है? ऐसी करके देखें यहाँ पे 5, डिजिट, 7 तो यहाँ पर हमारा क्या होगा 5 के बाद हमारा क्या होता है 6 तो 5, 6, 7 ठीक वैसे ही देखिए यहाँ पर क्या है हमारा 7 7 उसके बाद यहाँ पर 10, 9 7 के बाद क्या होता हमारा देखिए 7 के बाद हमारा होगा क्या 8, 7, 8, 9 वैसे यहां भी, 9-11, तो यह दोनों के बीच, यह दोनों डिजिट के बीच में क्या होगा हमारा, यहां पे 10, 9-10-11, वैसे करके यहां भी होगा देखे, 11-13 है, तो यहां पे क्या होगा हमारा, 12, 11-12-13, ऐसे करके आप लोग इसे अपने कॉपी में नोट करके, लिख के, यही आप लोगा होमवर्क है, गुरूप में सेंट कर दिजिएगा, अगर कोई भी तरह की परिशानी है, आप लोगो समझ में ना आ रहा हो, तो गुरूप में मैसेज करके बताईएगा, उसे हम लोग धिंक यू!